हेलो फ्रेंट्स गुड मॉनिंग कैसे हो दोस्तों मैं तो अच्छी हूँ और अभी सुबह सुबह का टाइम है और आज सिवरात्री का दिने तो मैं उठी हूं थोड़ा से जल्दी क्योंकि आज पीव को स्कूल जाना है और मैं यहां पर उठके आई हूं भगवान जी के रू इक गीला कबड़ा मार देती हूं और सबसे पहले में इस पर पानी घरम करते हूं अपने लिए और बच्चों की बोटल में भरने के लिए थोड़ा सा घलका सा घरम पानी देती हूं उनकी बोटल में डाल के अब मैं आपे कर रहे हूं दूद साथी में दूद भी घरम करके जाती हुआ उसके बाद यह ठंडा होता रहता है और बच्च अट जाते हैं तो फिर भी लेते हैं तो इँ उठतेके साथ दूद्ट चाहिए रहता है तो मैंने यह बोटल में पानी कर रही हूँ दूद्ध स्कूल के बोटल है यह करीं के लिए और ओफ है एक ज्याशन करते ह्ना इस बट इब अब यहां पर यहां पर यहां लिए पर गत्ट जाएं कि तो सिराब दी में रखने तना ही में यहां जाड़ सब्सक्राइब, सब्सक्राइब इनसे फेला में निचे निचे फिन निवर रहा । और जाडु लगाने के बाद मैं यहां पर पानी चड़क देती हूं, थोड़ा सा, सीड़ीों पर पोच्छा लगा देती हूं, तो पहले पानी ही चड़कते हैं, क्योंकि हमारी साइट बोलते हैं, सुबह सुबह भास दर्वाजा नहीं रखते हैं, तो फिर पानी मैं लोटे म देते हैं कि मैं सुभए जाड जाड़ु लगाने के बाद और बाहर पाणि डालने के बाद कडि करती मॉपम पबच्शन चला देते हो इसके बाद में नहागा कि आचुकी हो अमने बस थोड़ा सा याने सर्वा कर लेतके चुच कर लेती हुऊ करने के लिए हेलो हेलो फैंट्स गुड मॉनिंग कैसे हैं दोस्तों बेलकम बैक मैं टू मैं चैनल जान्समाम व्लोग सब मैं तो अच्छी हूं दोस्तों उमीद करते हैं आप सब भी अच्छी होंगे बहुत बहुत स्पेशल दिन है आपको पता है आज है महसिवरात्री आप सभी को महसिवरात्री की बहुत-बहुत सब्सकों नाए बगवान बोली नाता पिश्षमनों कमना पूरी करें अम्भी मेन हादो के सारा कम करके आ चुके हूं आज अब हमें पिखुप होगए तो यह स्टार्ट होने वाले हैं तो उसके चक्कर में उनकी मंडी की छुटी दिया, आज की नहीं दिया, उसे जाना है, तो मैं उसे उठा देती है, क्योंकि उसने भी फास्ट रखा हुआ, वो उससे भूल के सुई थी, और ज्यांस को मैं पहले निला देती हूं, तब तब पी हूठ थोड़ी सी टाइम तो लगता है, बच्चाए उठने में और उसके बाद में वो भी नहाएगी, फिर सब लोग मंदिर जाएंगे, और मंदिर जाके गाप भी पूजा करने तो टाइम लगी जाता है, जो कोई फेस्टिवल होता है, या कुछ होता है, तो पूजा उजा करने पहाने में हमेसा लेके जाती है, वैसे भी डेली मंदिर जाती है, पर जल चरहने के लिए तो अगर नहीं भी डेली भी नहीं जाती है, कहीं दूर रहता है मंदिर जाती है, तो चलो पास में तो डेली चले जाती है, पर से वरात्रे वाले दिन तो में दोनों बच्चों को ल आपको कैसे लगा इस चालना है यहां पर मैंने इसको कुपड़े पहना के अभी कर दिया है रेडी इसको नहाने का सुपर सुपर बहुत ज्यादा अच्छा लगता है सबसे पहले बोलता रह Tribus the जफर आपके कामयर्य गया पाना पुर्ता है है कि इसके आप वहां ने पाल बाताने आता है ता कि जो को सर्द भॉथ ही रखेंए और यहां में इने बॉशिल कर दिद दिल जए है क्योंकि अभी पानी जाने का नी तो टाइम हो जातर ये कलगी में ने आउनी जोड रहती इस डारेक्ट बंद कर देते हैं तो यह वहीं से ही स्टाट होती है तो वहाँ एक पे थी जब मैंने यह बंद गी थी लाइट चले गी थी तो यह बंद ओगी थी वहीं और यहां पर य यह सारे लगे हैं दैयारी करने के लिए कोई कुछ के राहें सब लोग काम कर ने थे तो यहां पे पूझे के बरतन को कला कटी in सामक्री वो एव् tego Japan मैं घंटि कर रख लेती हूं औरاد सपर यहां फीवल यह पूजा के बरतन साफ करने लिए जब तक म जब दुद कर लेते है क्योंकि सबहें कुछ रात को कुछ भी करके रखा नहीं था बेल पत्र दूके या फ्रूट रूट कुछ भी दोके नहीं रखा था तो सारी चीज़ें भी करनी थी और उसी में सब लग लह रहे थे देगा प्योंकि इतने आराम आराम से बढ़तें साफ कर दिये एक दम यहां पर आगे जोज़ जला रहे जोग पहले यहां पर फ चल आके चले जाएंगे फिर मंदर उन Pharise click किमर में जाना है जिया नहीं रहता है क्योंकि घर पे एक बार पहले पूजर हो जाने चाहिए मंदर जाने से पहले और्वें जाक के पीऊ को स्कूर जाना रहेगा तो यहां के लिए भी नहीं रहेगी कि पूझाने हो जाए एंगा जाली लगा लिए मुचंदन रोली चावल बेल पत्र अरे चीजे रख लिए यहां पे पंचे मरत भी त्यार कर लिया है मैंने यह की साथ सारी चीजे मिक्स कर लिया है घ अब हम सब लोग चल दिया मंदर के लिए और यह दोनों भी बहन बाई आ रहे हैं और आज देखो पता ने इस तो मौसम साफ ही रहता था था आज पताने कैसे एतनी दूंडर जिये यहां से कुछ दिख भी नहीं रहा है यहां से अपला मंदर में हमारे घर से पास में यहां मंदर के लिए मिल जाता है और हम आगे सब लोग मंदर में यहां पर बच्चे कर रहे हैं पहले पूजा तो मैं वही पी वह मैंने बताए हुआ है कि यहां पर जो यह गुतिय जिसमें से जल निकलता है उसका लांगते नहीं है उस लाइं को तो जियांसु से समझा रहा है कि ममी ने ऐसे ऐसे बताया है वहां से नहीं जाते है फिर यह यह जब बी मंदिर में मेरे साथ जाता है तो इसी तरह जाल अंदर चड़ा कि आएगा पहले जल और फिर बाहर चड़ाएगा और प्रकम्हा भी उल्टी कर रहा है देखो जैसे हम करते हैं यह देखता है उसी तरह से फॉलो भी करता है जैसे हम सुर्व बखवान को जल चड़ अब तक मंदर खाली था जैसे ही पूझा करने फे स्टार्ट की आज के दिन तो बहुत भी रहती है अब यह सुभह का टाइम था थोड़ी कम भीड़ती इसलिए फटा-फटा-फटा-फटा-फटा सुभह सुभह निकल गेते हैं और यह देखो यह आसन लगा कि इस तरह से पंडी जी बनके बैटा हुगा एक दो आगे पूझा करने वाले और भी लगे हुई है कि अभी सुभह का टाइम था तो इतनी भी नहीं थी पर दिन में तो बिल्कुल भी टाइम जगे नहीं मिलती है मंदर में इधर इधर ही क्या मतला आज के दिन तो किसी भी मंदर में आराम से चंदन लगा रहा है बैठके उदर प्यू जला रही है जूद वो दीपक लगा देगी और ये चंदन लगा रहा है पूरी पूझा कर लिए हम ऐसे तयारी करके घर्चे लेगे लिए जिसले मंदिर में वहां पर टाइम नहीं लगता है फिर जादा और ये दोनों भ यह बच्चे ही दम खुझ हो जाते हैं मंदर से पूझागर के आए यह कहीं भी आए इने इसे भी लगता रहता है प्यूगों कि कहीं में लीटना हो जाओं तो इस चकर में आज थोड़ा जल्दी भी उठी गई थी और बच्चे थोड़ा सा रात को भी टाइम लग जाता है सुने में पढ़ाई बढ़ाई करते रहते हैं और उसके बाद हम आगें घर पे घर बन रहे हैं चाहें हम पीएंगे और यह मैंने पीऊ के टिफिं के लिए थोड़े से मकाने गी में बूंके रग दे थे और में वही कडाई साफ कर रहे हूं कि इसको में रग देती हैं यह और लगता नहीं है इसको किसी से भी उसी सूखे चंदन को लेकर फिंगर में और उसे लगाता रहता है यहां पर पूजा हो गया उप लूटा भर के और अभग देंगे अर यहां पर प्यूग कर देंगे एक फिर थोड़ा सदान डाने चली जाएंगे कि अक्षियों को और इसका भूब लगा दिया है थोड़े से मखाने का किसमें सी सारे जो ड्राइ फूट्स थे यह में थोड़े से गी में कर दिये थे और जब मंदर गए थे तो यहां पर फूल नहीं कड़ा के गए तो फटा फट लगा के चले कि मंदर जाने के लिए लिए लग रही थी कि कहीं लेट नो हो जाओं मैं तो करीब ममा पहले मंदर हो कर आ जाती हूं और घर आके फिलिपूल कड़ा रही है और यहां से थोड़ी से चाय पीकिए और फिर निखल गिये स्कूल के लिए तो फ्रैंड समझा रहे हैं अभी स्कूल पूजा करने के बाद नह कि याराम से इतने ठंड में सेर करता हुआ गूम रहा है इनको भी चैन नहीं है कि कहीं एक जगे यह बैठ जाएं वन नहीं इधर उदर गूमते रहेंगे स्टॉप इसका थोड़ा सा घर से जो है वो दूर पड़ता है ज्यादा दूर भी नहीं है पर हां बच्चे हैं तो बच्चों का बैग थोड़ी से बारी रहता पर जादर टाइम पी हो मुझे अपना बैग बिल्कुल पी नहीं देती है कभी कवार किसी किसी दिन देगी नह अधर टाइम मेरा एनर्जी लेवल डाउन होता और इनकी बस आ चुकी है यह भाई थरके मुझे जा रही है यहां पर बच्चों के अब लाइन बनने लगे तो यह देखो पस इदर से घूम के जाते है यहीं पर गवमाता के हुए हमें सुबह सुबह दर्सन गवमाता यहां इस तरह से क्या भी धूप कम भी है थोड़ी सी अभी निकलिया थोड़ा सा लेटर क्योंकि सुबह धंद होगी थी अगर नहीं चेंज करूंगी तो जो जो रहती है यह सुखती नहीं है फिर करिए फटा फट जाकर चेंज कर दो क्योंकि ब्रत वाले दिन थोड़ी सेनर्ज लेवल डाउन भी हो जाता है कि दर दूप जादा आ रही है मेरी आंखों पही पढ़ रही है पूरी और अभी फिर मैं देखती हूं मंदिर में जाके किरतन हो रहा होगा तो थोड़ी सी देर हो दर भी चली जाओंगी और आज की ब्लोग में दो दोस्तों बस इतना ही अगर अब आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा सेयर कीजिएगा चलिए जी आज के ब्लोग में सिर्फ इतना ही मिलते हैं एक और अच्छी से ब्लोग के साथ सब तक के लिए बाई लवी और टेक केर बाई झाली